एक तो लेट उपर से कैसे देख रहा था येस हम लोग कहते कल बाहर तो मैं बताता हूं आपको चलिए गई जादी रात को 12.50 की ट्रेन बकड की वो भी भाग के मैं पहुच गया तक बोरी वली स्टीशन तो जी हां बोरी वली से हम लोग जाने वाले हैं लाल बाग तो चलिए तो ट्रेन में बैठते ही मैंने मेरी मस्ती चालो कर दी क्योंकि टाइम था पहुचने में उसके बाद हमें उतरना था लोवर परेल लेकिन उतर गए दादर तो बादी रात को देखो कैसे लोगों के बीच हम चलके जाते हैं उसके बाद हमने बुक की ओला और बारेश हो रह रहे हैं हम लोग उसके बाद तोड़ा सा टाइम पस मैं भी करता हूं अपने चाते के साथ क्योंकि रूड पर कोई नहीं था पूरा रूड खाली था और कैब आने में टाइम थी यह है रूड की कंडिशन भाई टेक्सी वाले के जगा कोई और दीखी नहीं रहा अड़ाई तो फाइनली उसके बाद मैं भागा जैसे ही लाइन को ली और मेरे कैमरा हाथ में था तो पीछे देखी बच्चे कैसे मस्ती कर रहे थे हैं वो हमारे व्लोगर्स के साथ होता है उसके बाद हमें मेले दर्शन करने को लग तो ऐसा ही रहा था कि पहुच गए लेकिन भाई उसके बाद एक सीडी और चड़ने पड़ी और पंदरा स्लाइट चड़ने के बाद मुझे चड़ने पड़ी फिल से पंदरा स्लाइट भाई मेरे तो लेटरली आलत कराब हो गई बट अंत में सबर का फल मीटा होता और देखिये कितनी सारी लाइन थी और उसके बाद भी हमें और चलना पड़ा देखिये कैसे बाई गिस-गिस के दक्के-पिटे लग रहे थे कैसे भी कर रहे थे बट मैंने अपने आपको समाल लिया और उपर से वीडियो ले लेना मुझे काफी यूनिक लग रहा था भता ने क्यों लेकिन मुझे मज़ा आ रहा था मेरे काम में और आगे काफी ज़्यादा फ़न हो रहा था वीडियो में ऐबई कैसा टुकर टुकर देख रहे देखो देखो यह यह जो दक्का दे रहा था मुझे पेचे से उसके बाद मुझे पायासूसवरी उसके बाद हम लोग वापस निकल गए ट्रेन में कोकोड़ा पीते हुए एंड वापस घर आते हाथे हमें हो गई थी सुगा क्योंकि राद पर हम बहुत तके ते फिर भी चेहरे पे मुस्कान थी क्योंकि बपा की दर्शन हो गएते हैं और हमने कुछ से बा बाइ टेकर राव यू सिया